नमस्कार, मेरा नाम है शुभम जगदीश और मैं स्वागत करना चाहता हूं हमारे चैनल vishwas ca के ऊपर। तो भाई आज से ठीक तीन महीने बाकी हैं आपके जनवरी 2025 सीए फाउंडेशन के इम्तिहान में। अब ये तीन महीने की क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, क्या आपको फॉलो करना चाहिए, ये मैं डिस्कस करने जा रहा हूं उस पूरे वीडियो के अंदर। मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं, देखो हर एक बंदा अलग है, सबकी कैरेक्टरिस्टिक्स अलग होती हैं, तो सबकी स्ट्रैटेजी भी अलग-अलग होगी। तो मैं कोशिश करता हूं कि मैंने आपको ये स्ट्रैटेजी अलग-अलग बंदे के हिसाब से बताई, बताऊंगा मतलब रादर, ठीक है, ठीक है। तो वो बच्चा जो जिसको न्यूमेरिकल ज्यादा पसंद है, वो बच्चा जिसको कंसेप्चुअल लर्निंग ज्यादा पसंद है, वो बच्चा जिसको थ्योरी बहुत ज्यादा अच्छी नहीं लगती है, उसको कैसे तैयारी करनी चाहिए। और वो बच्चा जिसको थ्योरी बहुत पसंद है, जिसको लगता है कि बस मैं नोट्स बना लूं, एक बार पढ़ डालूं, याद हो जाती है मुझको चीजें, उसके लिए क्या स्ट्रैटेजी होने वाली है। तो वो बच्चा जिसको कंसेप्चुअल लर्निंग ज्यादा है, जिसको लगता है मैं ज्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लूं वो मेरे लिए बहुत अच्छा, मैं से नोट्स बनाने की बात मत करो, मुझसे थ्योरी याद नहीं होती है, तो तुम्हें क्या करना चाहिए। तो वो बच्चा जिसको, जो कैटेगरी वन में है, जिसको न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड रखता है, उसको फोकस करना चाहिए चैप्टर नंबर वन से लेकर चैप्टर नंबर सिक्स तक। क्या ऐसा करना चाहिए? चैप्टर नंबर वन से लेकर चैप्टर नंबर सिक्स तक उसको फोकस करना चाहिए। चैप्टर नंबर वन से लेकर चैप्टर नंबर सिक्स तक उसको साठ नंबर मिल जाएंगे। कितने दिनों में खत्म करना चाहिए आपको? चैप्टर नंबर वन से लेकर चैप्टर नंबर सिक्स अक्टूबर में ही खत्म करना चाहिए। जल्दी खत्म हो जाएगा, कम पढ़ना पड़ेगा और ज्यादा मार्क्स आप अचीव कर सकते हो। जैसे कि क्या, अगर मैं हर चैप्टर की एक अलग स्ट्रैटेजी आपको बता रहा हूं, आपको क्या करनी चाहिए अगर आपको ज्यादा कंसेप्चुअल लर्निंग पसंद है तो। जैसे आप आते हैं nature and scope of business economics में, मैं ये तो देखो थ्योरेटिकल चैप्टर है, लेकिन है बहुत सिंपल, ठीक है ना, कि भैया व्हाट टू प्रोड्यूस में क्या होगा, how to produce में क्या होगा, फॉर हुम टू प्रोड्यूस में क्या होगा, किस तरह की इकोनॉमी होती है, किस तरह के डिसीजन लेते हैं, तो उसमें कुछ याद नहीं करना है। तो ये चैप्टर के अगर आपने चिंटू कैंडी नोट्स बना लिए हैं, चिंटू कैंडी नोट्स आप समझते होंगे अगर आप मेरे से पढ़ते हो तो, मतलब एक बार देख लिया है कि मॉड्यूल में इसके नोट्स कैसे हैं, उसमें से कुछ हाईलाइटेड mind मैप आपने बना लिए हैं, प्लस आपने मॉड्यूल के क्वेश्चन कर लिए हैं, मॉड्यूल के क्वेश्चन कर लिए, इसके लिए आपको ज्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करने की जरूरत नहीं है, आपका चैप्टर आराम से प्रिपेयर हो जाएगा। जब हम आते हैं चैप्टर नंबर टू के ऊपर, जिसमें आता है डिमांड, कंज्यूमर बिहेवियर और सप्लाई, ये कंसेप्चुअल चैप्टर है, ये थ्योरेटिकल नहीं है बिल्कुल भी। बैंड वैगन इफेक्ट क्या होता है आपको पता करना होता है, वेबलेन इफेक्ट क्या होता है, ये सारी चीजें कंसेप्चुअल लर्निंग की है। डिमांड राइट साइड कैसे शिफ्ट होगा, बैकवर्ड बेंडिंग सप्लाई कर्व क्या होता है, तो ये सारी चीजों के आपको क्या बनाने पड़ेंगे, आपको सेल्फ प्रिपरेशन वाले नोट्स बनाने हैं। आपने चैप्टर पढ़ा, आपने अपने नोट्स प्रिपेयर कर लिए हैं, इससे काम बन जाएगा। साथ में अगर आपने इसके मॉड्यूल वाले क्वेश्चन लगा लिए हैं तो भी बात बन जाएगी। साथ में इसमें थोड़े से डायग्राम्स आप जरूर प्रैक्टिस करिएगा।
ठीक है ना, कि राइट साइड क्या होता है, लेफ्ट साइड क्या होता है, बाकी सारी चीजें क्या होती हैं, इस पर ध्यान रखते हुए चैप्टर नंबर टू प्रिपेयर करना है। तो जैसे आपने वीक वन में अपना टारगेट ले रखा है, let's say अक्टूबर चल रहा है, अक्टूबर के वीक वन में आपने टारगेट ले रखा है, मैं चैप्टर नंबर वन, चैप्टर नंबर टू और चैप्टर नंबर थ्री प्रिपेयर करूंगा। इसके अलावा मैं कुछ भी नहीं प्रिपेयर करने जा रहा। नाम नंबर कितने प्रिपेयर हो जाएंगे, पांच नंबर ये दे देगा, दस नंबर ये दे देगा और दस नंबर ये देगा, पच्चीस नंबर पहला हफ्ता ऑफ अक्टूबर काम बन जाए। कुछ नया नहीं पढ़ना, कोई किताबें नहीं ढूंढनी, केवल अपने नोट्स और मॉड्यूल के क्वेश्चन, अपने नोट्स मॉड्यूल के क्वेश्चन। अगले चैप्टर पे आते हैं, चैप्टर नंबर थ्री की क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए। चैप्टर नंबर थ्री प्रोडक्शन और कॉस्ट है, न्यूमेरिकल्स हैं इस चैप्टर के अंदर। इसके अंदर आपको यह बताया जाएगा कि लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन क्या होता है, रिटर्न्स टू स्केल क्या होता है, शॉर्ट रन क्या होता है, लॉन्ग रन क्या होता है, रिलेशनशिप्स हैं, पूरा पूरा कंसेप्चुअल लर्निंग है, थियोरेटिकल नहीं है कि इस इकोनॉमिस्ट ने क्या कहा, उस इकोनॉमिस्ट ने क्या कहा, ऐसी कोई बदतमीजी इस चैप्टर के अंदर है ही नहीं। तो इसको पूरा डिटेल में नोट्स बना लो, मॉड्यूल के क्वेश्चन कर लो, खत्म बेटे खत्म। मतलब सेम स्ट्रैटेजी यहां पर फॉलो हो सकती है। तो वीक नंबर वन, अक्टूबर का पहला हफ्ता, आपको ये तीन चैप्टर कंप्लीट करने हैं और रिलैक्स करना है। जैसे ही आपके तीन चैप्टर हो तुम कहो वाह भाई गोवा वाले बीच में, <laughs> ठीक है ना, वही वाला आपको ऐसा ऐसा आनंद की अनुभूति लेनी है। फिर आगे आते हैं, वीक टू शुरू हो रहा है अक्टूबर का। अक्टूबर के वीक टू में वो वाला बच्चा जिसको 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 थ्योरी पसंद नहीं है, वो क्या करेगा, चैप्टर नंबर फोर पढ़ेगा, फाइव पढ़ेगा, सिक्स पढ़ेगा। दूसरे हफ्ते में चैप्टर नंबर फोर पढ़ेगा, चैप्टर नंबर फाइव पढ़ेगा, चैप्टर नंबर सिक्स पढ़ेगा। चैप्टर नंबर फोर क्या है, पंद्रह नंबर देगा, छोड़ना ही नहीं है, डायग्राम ही डायग्राम है, डायग्राम ही डायग्राम है, ठीक है, अलग अलग मार्केट, अलग अलग डायग्राम, जितना ज्यादा डाय, कोई थ्योरी नहीं, सिर्फ डायग्राम, सिर्फ कंसेप्चुअल लर्निंग। तो इसमें आपको क्या करना है, प्राइस डिटर्मिनेशन डिफरेंट मार्केट्स के अंदर क्या करना है, आपको बहुत ज्यादा डायग्राम्स की प्रैक्टिस करनी है। डायग्राम्स बनाए, अपने चिंटू कैंडी नोट्स बनाए और मॉड्यूल के क्वेश्चंस लगाए। डायग्राम बहुत जरूरी है, अपने नोट्स बहुत जरूरी है, अपनी जबान में, चाहे हिंदी में बना लो, चाहे इंग्लिश में बना लो, चाहे बाइलिंगुअल लैंग्वेज में बना लो, लेकिन खुद की लैंग्वेज में नोट्स बनाना, ऐसे समझना कल की डेट में किसी को पढ़ाना है, उस तरह के नोट्स बनने चाहिए, तुम्हारी मजा आ जाएगी। तो चैप्टर नंबर फोर, ये वीक टू चल रहा है अक्टूबर का, भाई पूरा महीना नहीं लेके जा रहा हूं मैं, दूसरे ही हफ्ते में आपको ये पढ़ना है। फिर आता है चैप्टर नंबर फाइव, दुनिया का सबसे आसान चैप्टर, थ्योरेटिकल है लेकिन बहुत ज्यादा थ्योरेटिकल भी नहीं है, इसलिए आराम आराम से काम चल जाएगा। इस चैप्टर के अंदर एक ही यूनिट है, सिर्फ और सिर्फ क्या करो, मॉड्यूल के क्वेश्चन लगा लो, इसकी बहुत ज्यादा थ्योरी प्रिपेयर करने की भी जरूरत नहीं है। इसमें आपने क्या किया, इसके नोट्स नहीं भी बनाए चल जाएगा, आपको करना पड़ेगा रीडिंग, मॉड्यूल की रीडिंग मारी और मॉड्यूल के क्वेश्चन कर दिए, खत्म बेटे खत्म।
फिर आता है एक चैप्टर जिसको थोड़ी सी इज्जत देनी चाहिए, उस चैप्टर का नाम है नेशनल इनकम। ये उन बच्चों के लिए है जिनको न्यूमेरिकल आहा हा ठंडक देते हैं सीने में, तो ये वो चैप्टर है नेशनल इनकम। दो यूनिट्स है, पंद्रह नंबर देने जा रहा है। अब इसको पढ़ना कैसे, इसकी ये भी वीक टू में ही खत्म करना है। वीक टू ऑफ अक्टूबर की स्ट्रैटेजी है भाई, बता रहा हूं। नेशनल इनकम में दो यूनिट्स है, दो यूनिट्स में जो यूनिट नंबर वन और यूनिट नंबर टू अगर देखी जाए, यूनिट नंबर टू जो है वो ज्यादा न्यूमेरिकल ओरिएंटेड है, ठीक है ना। मल्टीप्लायर निकालो, सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम में टू सेक्टर मॉडल क्या था, थ्री सेक्टर मॉडल क्या था, फोर सेक्टर मॉडल क्या था, सबकी इक्वेशन क्या होती है, इक्विलिब्रियम लेवल ऑफ इनकम कैसे निकालेंगे, ट्रेड मल्टीप्लायर क्या होता है। तो ज्यादा ज्यादा आपको इसके क्वेश्चंस पर ध्यान देना है। जितने ज्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करो। अभी तक देखो मैंने किसी से नहीं बोला कि मॉड्यूल के बियॉन्ड भी क्वेश्चन सॉल्व करो, लेकिन नेशनल इनकम ऐसा चैप्टर है जितने क्वेश्चन मिले दुनिया भर के सब कर डालो। एमटीपी के क्वेश्चन लगाओ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाओ, जो मैंने आप लोगों को एडिशनल क्वेश्चन दे रखे हैं वो लगाइए। इस चैप्टर को ज्यादा नोट्स नहीं बनाने हैं, ज्यादा प्रैक्टिस करना है। ये चैप्टर प्रैक्टिस ओरिएंटेड है, जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना बढ़िया है। ज्यादा नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है, एक बार मॉड्यूल रीड कर ली है तो काम बन जाने वाला है। खूब क्वेश्चन लगाओ, जहां से मिल जाए वहां से क्वेश्चन लगाओ और ये नेशनल इनकम आराम से प्रिपेयर हो जाएगा। लेकिन कोई और क्वेश्चन लगाने से पहले मैंने मॉड्यूल के जो you know आपको एमसीक्यूज की बात नहीं कर रहा, मॉड्यूल में बीच में आपको ना इसमें न्यूमेरिकल्स दे रखे हैं, वो न्यूमेरिकल्स पहले लगा लीजिए, वो थ्योरेटिकल नॉलेज थोड़ी सी आप गैदर कर लीजिए कि प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम क्या होता है, प्रोपेंसिटी टू सेव क्या होता है, एक्सपेंडिचर मल्टीप्लायर कैसे निकालते हैं, ट्रेड मल्टीप्लायर कैसे निकालते हैं, इन सबका आपने फॉर्मूले की एक चार्ट बना लिए और क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर डाले। पहले मॉड्यूल के अंदर के क्वेश्चन, बिटवीन द चैप्टर्स वाले क्वेश्चन, फिर लास्ट में एमसीक्यूज, क्योंकि बहुत कम एमसीक्यूज दे रखे हैं मॉड्यूल में इस पर्टिकुलर चैप्टर से, इसीलिए बोल रहा हूं इसके बियॉन्ड जहां से क्वेश्चन मिले आप लगा डालो। दो वीक, अब इसमें मैं आपको दूंगा तीन दिन का डेज ऑफ ग्रेस। पहले हफ्ते में तीन चैप्टर, दूसरे हफ्ते में तीन चैप्टर, मान लो नहीं खत्म हो पाते हैं तो तीन दिन आपको डेज ऑफ ग्रेस मिल जाएंगे, मतलब करीब करीब अठारह दिन का समय मिल जाएगा या बीस दिन का समय मिल जाएगा अक्टूबर के अंदर ये चैप्टर्स प्रिपेयर करने का। और ये आपको दे रहे होंगे कितने नंबर, सिक्सटी मार्क्स। सिक्सटी मार्क्स आपको ये चैप्टर दे देंगे। इससे ज्यादा क्या ही चाहिए तुमको। अब अक्टूबर में कुछ नया पढ़ना है? नहीं। अब अक्टूबर में करना क्या है तुमको? अक्टूबर में तुमको जितने भी एमटीपी पिछले सालों में आए हैं, मतलब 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 कहने का मतलब यह है कि जो अभी अभी सितंबर अटेम्प्ट के लिए आए, उसके पहले जून अटेम्प्ट के आए, बस दो अटेम्प्ट में जितने भी एमटीपी या पेपर का मिल जाते हैं आपको, आप ढूंढ ढूंढ के मोसाद जैसे इन चैप्टर छह में से सारे क्वेश्चंस को किल करना है, हेडशॉट मारना है, ठीक है ना। जैसे अभी अभी पेपर आया, अभी मैंने उसका एक सोल्यूशन भी बनाया था, आप देखो पहले वो पेपर देखो और इन छह चैप्टर के क्वेश्चंस को आइडेंटिफाई करो और ढूंढ ढूंढ कर एक हेडशॉट मारते चले जाओ, खत्म कर दो। तो तुमको अगले दस दिन 20 अक्टूबर तक तुमको ये चैप्टर 6 तक प्रिपेयर करना है। अगले 10 दिन तुम्हें वास्को डिगामा बनना है। जहां जहां से क्वेश्चन मिलेंगे वहां वहां पर क्वेश्चंस को हमें किल करना है। 10 दिन वास्को डिगामा बनना है तुमको, खोज पर निकल जाना। आओ भाई कोई नेशनल इनकम का क्वेश्चन दे दो, आओ भाई कोई बिजनेस साइकिल का क्वेश्चन दे दो, आओ भाई कोई प्राइस डिटर्मिनेशन डिफरेंट मार्केट का क्वेश्चन दे दो। अपन लोग 60 नंबर प्रिपेयर करके रहेंगे और जितने वैरायटी क्वेश्चंस बनते हैं सबके सबको मार डालेंगे। जैसे ही ये प्रिपेयर हो गया 60 नंबर, अब आएगा महीना चैन का, जिसको नवंबर बोलते हैं। हल्की हल्की गुलाबी ठंड शुरू हो गई है, रोमांटिक सीजन शुरू हो रहा है, तुम में भी बदतमीजियां आएंगी। इसलिए अब चैप्टर पढ़ने हैं वो जो थियोरेटिकल है। Chapter number 7, chapter number 8, chapter number 9, chapter number 10, इनकी स्ट्रैटेजी बिल्कुल ऑपोजिट है। ये चैप्टर को तुम्हें लिख लिख कर याद करना है। सर लिख लिख कर तो उसको हम लेटर लिखा करते थे, अरे झापड़ मार देंगे तुम्हें, लिख लिख कर पढ़ना है तुम्हें भाई। अच्छा सर ठीक है, जैसा आप बताओ। पब्लिक फाइनेंस, अब तुम देखो चैप्टर नंबर 7 आप पढ़ना शुरू कर रहे हो, नवंबर का पहला महीना है, नवंबर का सौरा पहला हफ्ता है। मैं सिर्फ और सिर्फ आपको टारगेट दे रहा हूं चैप्टर नंबर 7 पढ़ने का। एक हफ्ते में सिर्फ एक चैप्टर। सर क्या बात कर रहे हैं सर, बहुत ज्यादा है क्या? हाँ बाबू, तुम्हें अब समझ में आने वाला है क्या है। चैप्टर नंबर 7 आपने शुरू किया पब्लिक फाइनेंस, 10 नंबर मिलेंगे और 4 यूनिट्स हैं। आपको हर यूनिट्स के अपने हैंड रिटन नोट्स बनाने हैं, चाहे जैसे बनाओ, चाहे मेरे वीडियोस देखकर बनाओ, चाहे मॉड्यूल देखकर बनाओ, अपनी लैंग्वेज में जो तुम्हें समझ में आती है वो करो। उसके बाद इस चैप्टर के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के mind maps बनाओ कि भैया किसने क्या कहा, कौन सी थ्योरी किसने कह दी, किस इकोनॉमिस्ट ने क्या कह दिया, उसके mind maps बनाओ। जब आप इसके लिए प्रिपेयर हो जाओ तो यूनिट वाइज एमसीक्यू करो, यूनिट वाइज एमसीक्यूज उठाओ। यूनिट नंबर 1 पढ़ी, नोट्स बनाए, mind maps बनाए, अब यूनिट नंबर 1 के एमसीक्यू किए। यूनिट नंबर 2 पढ़ी, नोट्स बनाए, mind maps बनाए, उसके एमसीक्यू किए। लाइकवाइज चारों यूनिट्स पढ़ी, चारों यूनिट्स के नोट्स बनाए, mind maps बनाए और यूनिट वाइज एमसीक्यू सॉल्व किए हैं। और फिर लास्ट दिन जो आए, जब इसका संडे वनडे हो, जब ये चैप्टर कंक्लूड कर रहे हो, तो सारे पूरे चारों यूनिट्स के क्वेश्चन उठाओ, किसी अलग सोर्स से, किसी अलग किताब से जो मैंने प्रोवाइड कर रखी है उससे कर सकते हो, या तुमको एमटीपी मिल जाए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मिल जाए, वहां से उठाकर पब्लिक फाइनेंस से क्वेश्चन ढूंढो और करो। प्रॉब्लम क्या आती ना, लगता है पब्लिक फाइनेंस का है, लगता है मनी मार्केट का भी है, लगता है इंटरनेशनल ट्रेड का भी है, लगता है आपका लास्ट चैप्टर इंडियन इकोनॉमी का है, तुम एग्जैक्टली आइडेंटिफाई नहीं कर पाओगे किस चैप्टर से क्वेश्चन आ रहा है। तो इस चारों चैप्टर्स को कलेक्टिव करना है, कलेक्टिव इनको गोली मारनी है भाई, ठीक है ना। एक साथ ढूंढेंगे, आंखों में मारेंगे इनके। आओ जरा देखते हैं चैप्टर नंबर 8 के बारे में बात करते हैं। चैप्टर नंबर 8 है मनी मार्केट, 10 नंबर, 3 यूनिट्स। ये पढ़ना है आपको वीक 2 ऑफ नवंबर के अंदर। पूरे हफ्ते में सिर्फ ये 3 यूनिट्स पढ़नी। क्या स्ट्रेटेजी लगानी है? सेम, सेम टू सेम, पर पढ़ेंगे कब? नवंबर के दूसरे हफ्ते में। नवंबर के तीसरे हफ्ते में आपको पढ़ना है इंटरनेशनल मार्केट, 10 नंबर 5 यूनिट्स। तीसरा हफ्ता मतलब करीबन 14-15 नवंबर के आसपास से आप ये शुरू कर रहे होंगे, लेकिन कितने नंबर मिल जाएंगे? 10 नंबर। स्ट्रैटेजी क्या है? सेम टू सेम। अगली लास्ट वीक ऑफ नवंबर चल रहा है, लास्ट वीक ऑफ नवंबर चल रहा है और आपने शुरू किया इंडियन इकोनॉमी। ऐसा लगा तुमको हिस्ट्री का चैप्टर है साहब, हिस्ट्री का चैप्टर, चैप्टर नंबर 10 आएगा इंडियन इकोनॉमी, एक ही यूनिट है सिंगल, लेकिन इसको भी पढ़ने में लिए आपको समय कितना मिल रहा है? पूरा 1 वीक। नवंबर महीने का वीक 4 आप ये पूरा पूरा चैप्टर को प्रिपेयर कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। क्या बात समझ में आ रही है? अब नवंबर हो गया, अब क्या करें? पहले के 6 चैप्टर आपने मॉड्यूल से सॉल्व किए, आपने प्रीवियस ईयर पेपर से सॉल्व किए, आपने एमटीपी से सॉल्व किए। मैं आपको सही सलाह देना चाहता हूं, chapter number 7, chapter number 8, chapter number 9, chapter number 10 एक साथ पकड़ के क्वेश्चन आपको सॉल्व करने पड़ेंगे। आपको, आपने एमटीपी उठाया, आपने ये सारे क्वेश्चन ढूंढे और मारना शुरू कर दिया, फिर अगले सारे चैप्टर्स ढूंढे, फिर वो मारना शुरू कर दिया। ये चैप्टर थ्योरेटिकल है, छोड़ना तो है नहीं, लेकिन थ्योरेटिकल को आसान बनाने के लिए आपको mind maps लगेंगे, आपको लगेगा कि यार हम कितने आसानी से नोट्स बना ले, कोई हो जो मुझे कान में बता के चला जाए कि ये इकोनॉमिस्ट ने ये कहा था, उस इकोनॉमिस्ट ने ये कहा था, ये थ्योरी उनकी थी, फ्राइडमैन की थ्योरी क्या थी। तो अलग अलग इकोनॉमिस्ट की बहुत सारी थ्योरी है और इसीलिए इत्मीनान इत्मीनान से एक एक हफ्ता दिया है आपको एक एक चैप्टर को कंप्लीट करने के लिए। दिसंबर का महीना आएगा, दिसंबर के महीने में हमें करने हैं बहुत सारे क्वेश्चंस, बहुत सारे चैप्टर्स का रिवीजन, मॉड्यूल एक बार वापस से रिवाइज करेंगे, and then there you are, आप पहुंच गए एग्जाम्स के अंदर, कॉलर खड़ा करके पेपर देने जाएंगे और बोलेंगे Business Economics में कि भैया ये 100 क्वेश्चन तो कर लिए, कि और कोई 100 क्वेश्चन हो तो दे दो, लाओ वो भी निपटा देते हैं। इतने कॉन्फिडेंस से जाएंगे और 100% प्लस 90 मार्क्स स्कोर कर रहे होंगे in the upcoming January attempt of your CA Foundation 2025। लगता है कोई बात कहनी है, कोई शिकायत है, कोई दिक्कत परेशानी आप फेस कर रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा और मैं आपको उसी कमेंट्स में जाकर रिप्लाई जरूर करूंगा। This is me Shubham Jagdish signing off from today's class. Bye bye, see you all.